इस वक्त भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Ravinder Raina जी मेरे साथ हैं। आइए इन्हीं से जाने की कोशिश करते हैं Jammu Kashmir के क्या सूरत हाल हैं, ओपोजिशन पार्टीज किस तरह से वार कर रही हैं, लगातार जो है आप पे वार किए जा रहे हैं, भाजपा पे किए जा रहे हैं, क्या कहना चाहते
जितने भी Jammu Kashmir में अपोजिशन पार्टीज हैं, इनको Jammu Kashmir की जनता बड़े अच्छे से जानती है, पहचानती है। जब इन सियासी जमातों की सरकारें थी, जब Jammu Kashmir में कांग्रेस की सरकार थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार थी या पीडीपी की सरकारें थी, Jammu Kashmir के लोगों ने वो दौर देखा है। किसी की सुनवाई नहीं होती थी, गरीब का कोई भला नहीं होता था, कोई डेवलपमेंट नहीं होती। आज जब मोदी साहब ने Jammu Kashmir के अंदर हर गांव, हर शहर में ज़बरदस्त डेवलपमेंट की है, road infrastructure, highways, express highways, flyovers, tunnels, गांव-गांव में सड़कें, जब रेल कनेक्टिविटीज़ को Jammu से Kashmir के साथ जोड़ा जा रहा है, जब गांव-गांव में बिजली और पानी जल जीवन मिशन के करोड़ों रुपए के काम लगे हैं, जब Jammu Kashmir में खुशहाली है, अमन है, भाईचारा है, जब Jammu Kashmir का बच्चा बच्चा खुश है, खुशहाल है, तो अपोजिशन के लोगों को तकलीफ हो रही है।
हैं? ओपोजिशन जो है यही,
अपोजिशन अपोजिशन को तकलीफ इसलिए हो रही है कि उनको पता है कि उनकी सियासी ज़मीन खिसक चुकी है।
लेकिन ओपोजिशन का तो ये दावा है जिस तरह से कारगिल में भाजपा का हाल हुआ है तो Jammu Kashmir में भी इसी तरह का हाल हो सकता है।
कारगिल में भारतीय जनता पार्टी ने 2018 में एक सीट जीती थी और 2500 वोट लिए थे। ज़ंस्कार से हमने एक सीट जीती थी। इस बार कारगिल हिल काउंसिल के इलेक्शन में बीजेपी ने दो सीटें जीती, दो बीजेपी सपोर्टेड आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं, सात सीटों पर बीजेपी दूसरे नंबर पर रही है, साढ़े ग्यारह हजार वोट कारगिल में बीजेपी को मिला है। तो बीजेपी ने अपना आंकड़ा डबल किया है। और इसी तरीके से Jammu Kashmir में भी जब असेंबली के इलेक्शंस होंगे तो यहाँ भी हमारा आंकड़ा डबल होगा। 2014 में हमने 25 सीटें जीते थी, अगली बार जब असेंबली का इलेक्शन जब भी होगा 50 सीटें जीतेंगे।
ओपोजिशन का तो साफ तौर पर यह कहना है कि Election Commission of India जो है वो चुनाव तो करवाएंगे, लेकिन जो भाजपा का दबाव जो है वो उन पर पड़ रहा है और भाजपा इसलिए चुनाव नहीं करवाना चाहती है क्योंकि यहाँ पर जो है लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे हैं, लोग परेशान हैं।
भारतीय क्यों भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, मोदी साहब की सरकार ने जो काम किए हैं, गरीब लोगों को फ्री राशन, गरीब लोगों को पेंशन, गरीब किसानों को साल का छः छः हजार, गांव-गांव में
स्मार्ट मीटर,
उन लोगों को जिनके सर के ऊपर छत नहीं है, ऐसे गरीबों को मकान देने का काम मोदी साहब ने किया। और सबसे बड़ा काम गोल्डन कार्ड, हर शख्स को, वो अमीर है गरीब है, रेड़ी वाला है फड़ी वाला है, किसान है मजदूर है, या दुकानदार है बिजनेसमैन है, या सरकारी मुलाजिम है, हर शख्स को गोल्डन कार्ड, पाँच पाँच लाख रुपया उससे एक एक साल में इलाज होता है। और जो मोदी साहब ने डेवलपमेंट की है पूरे Jammu Kashmir के अंदर, यकीनन यहाँ इलेक्शन होंगे प्रचंड बहुमत के साथ Jammu Kashmir में बीजेपी की सरकार बनेगी। Jammu Kashmir का अगला चीफ मिनिस्टर बीजेपी का होगा, यकीनन होगा।
निकाय चुनावों की बात करें, अर्बन लोकल बॉडीज के चुनावों की बात करें, तो वो चुनाव डिले क्यों हो रहे हैं?
बीजेपी शहरी चुनाव उसके लिए तैयार है, पंचायती चुनावों के लिए हम तैयार हैं, असेंबली इलेक्शंस के लिए बीजेपी तैयार है और 2024 में जो पार्लियामेंट के इलेक्शन होने हैं लोकसभा के, उसके लिए भी बीजेपी पूरे तरीके से तैयार है। चूँकि हमने काम किए हैं, हमने गांव-गांव और शहर-शहर में डेवलपमेंट की है, हमने आम लोगों का भला किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मिशन के साथ काम किया है। क्या Jammu हो या Kashmir हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, गुजर बकरवाल हो या पहाड़ी कबीले का हो, सबका भला मोदी साहब ने किया है, सबका भला बीजेपी ने किया है।
क्या कारण है कि आम जनता को अभी भी अभी भी सड़कों पर उतरना पड़ता है, उनके बेसिक नेसेसिटीज जो हैं उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है?
हम तैयार हैं, हर मसले का हम हल कर रहे हैं। जो मसले पिछले 40-50 सालों से लंबित हैं, पेंडिंग हैं, एक एक करके सब समस्याओं का हम समाधान कर रहे हैं।
रैना साहब, जो प्रॉपर्टी टैक्स है उसको फिलहाल होल्ड पे रख, होल्ड पर होल्ड होल्ड पर रख दिया गया, क्यों चुनाव आ रहे थे? क्या यही कारण था?
कोई प्रॉपर्टी टैक्स नहीं है, कोई प्रॉपर्टी टैक्स नहीं है।
क्या कारण है इसका? चुनाव आ रहे थे इसलिए रोका गया है?
देखिए मेरी बात, मैंने पहले दिन से कहा था, आपको याद होगा, जब शोर उठा था कि प्रॉपर्टी टैक्स होगा, मैंने कहा था नहीं होगा, तो आज आपने मान ही लिया।
आम आम जनता भी ये कह रही है कि स्मार्ट मीटर भी नहीं होना चाहिए, तो उस पर क्यों नहीं कोई कदम उठाया जा रहा है?
एलजी साहब ने उसके लिए फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि लोगों की सुनवाई होगी, ज़बरदस्ती किसी के घर में स्मार्ट मीटर नहीं होगा, लोगों की सहमति से होगा।
ओपोजिशन को आखिर में आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखो, अपोजिशन के जो ये सारी सियासी जमातें हैं, ये आजमाए हुए सियासी खिलाड़ी हैं, इन पर कोई यकीन नहीं करने वाला। ये जितना मर्जी धरना दें, इनके धरने में कोई नहीं आने वाला है।
जो इंडिया अलायंस बनाया उसका असर पड़ेगा?
अलायंस वो बनाते हैं जो डर रहे हैं, और चाहे गुपकार अलायंस हो, चाहे इंडिया का नाम लेके अलायंस कर रहे हैं, ये सब वो लोग हैं जो जब सरकार में थे तो इनका सरकार चलाने का तरीका लोगों ने देखा है। इन्होंने गरीबों का खून चूसा, दो दो हाथ से गरीबों को लूटा। आज जब अवाम ने, लोगों ने इनको रिजेक्ट कर दिया तो ये धरना प्रदर्शन करके और अलायंस बना रहे हैं। ये, ये अलायंस नहीं चलने वाले, यहाँ सिर्फ मोदी सरकार चलेगी।
Jammu Kashmir में चुनाव कब होंगे?
Thank you.
Jammu Kashmir में चुनाव कब होंगे?
ये तो इलेक्शन कमीशन को पूछो भैया, मैं बीजेपी का अध्यक्ष हूँ, इलेक्शन कमीशन नहीं हूँ। इलेक्शन कमीशन कल अनाउंस करे, बीजेपी तैयार है,
बीजेपी के सीनियर लीडर्स जो हैं हर मंच पर यह कह चुके हैं कि भाजपा जो है पूर्ण रूप से तैयार है जब भी चुनाव यहां पर होते हैं।
बीजेपी तैयार है पूरे तरीके से। तमाम इलेक्शन, शहरी इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन, असेंबली इलेक्शन, 2024 के पार्लियामेंट के इलेक्शन, बीजेपी पूरे तरीके से सभी इलेक्शंस के लिए तैयार है। हम लड़ेंगे और जीतेंगे।
इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्यों नहीं यहां पर असेंबली के चुनाव करा रहा है? क्योंकि जिस तरह
ये सवाल इलेक्शन कमीशन से पूछना पड़ेगा।
क्या बीजेपी का कोई दबाव है?
बीजेपी इलेक्शन के लिए तैयार है, बीजेपी इलेक्शंस के लिए तैयार है। मैं चाहता हूं इलेक्शन कमीशन इलेक्शन अनाउंस करे, क्योंकि मुझे पता है यहां बीजेपी की सरकार बनेगी, बीजेपी का चीफ मिनिस्टर बनेगा।
ये थे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Ravinder Raina, जिन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि जब भी यहाँ पर चुनाव होते हैं तो भाजपा का मुख्यमंत्री ही होगा और भाजपा हर चुनाव के लिए तैयार है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को जो है फैसला लेना है कि चुनाव कब यहाँ पर करवाए जाएंगे। और ओपोजिशन को भी जो है उन्होंने साफ तौर पर जो है जवाब दे दिया है कि ओपोजिशन जो है जब वो सत्ता में थी वो क्या करते थे और भाजपा खासकर जो नरेंद्र मोदी की यहाँ पर अध्यक्षता में गवर्नमेंट चलाई जा रही है उनकी वर्किंग जो है उन्होंने साफ तौर पर जो है यहाँ पर दिखाने की कोशिश की। फिलहाल नितिन कनोत्रा और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत और आप देखते रहें Excelsior News.